कौन चला रहा है हमको, कौन चला रहा है, हम चला रहा है, हम चला रहा है, हम नहीं चला रहा है, इंद्रिया हमको चला रही है, और जिस व्यक्ति को इंद्रिया चला रही है, व्यक्ति इंद्रियों के हिसारे पर परतंत्र रहता है, और हमें सब परतंत्र आदमी सुखी नहीं ह सकता है आपको सुखी होना है तो मैंने बीच में कहा अत्यांतिक सुख की प्राक्ति उस सुख की प्राक्ति के लिए आपको क्या करना होगा प्रयास के लिए उस सुख prophet के लिए अपने जीवन को नीच्छावर कर दीजी उसख के लिए आप बाहरinizi डunge हैं हम बाहरी प्राने और पदार्था के लिए दौरते हैं कास अपने जीवन का हम चौबीस घंटे में दो घंटे अपने ले निकाल लेते तो हम परम उपलब्धी को प्राप्थ उजाते हैं कोई नहीं निकालते हैं अपने लीए जीवन को इसमें बैठे हैं तीन चार सो लोग बैठे होंगे कोई अपने जीवन के लिए घंटा भर नहीं निकाल पाते होंगे कोई बैठ गरके आत्म चिंतन नहीं कर पाते होंगे मनुष्य जीवन का कारण क्या है मनुष्य जीवन पाकर क्या मुझे धनी गठा करना मेरी उपलगती है क्या परिवार बढ़ाना मेरी उपलगती है क्या बैंक बैलेंस करना मेरी उपलगती है गाड़ी बंगला खरीदना मेरी उपलगती है क्या इसलिए मेरा पैदा हुआ है क्या इसलिए मैं पैदा हुआ हुआ है गुरु जी ने संत को पूछा एक भक्त को पूछा खाते क्यों हो कमाते क्यों हो तो उन्होंने कहा साहब जी कमाते इसलिए खाने के लिए खाते क्यों है जीने के लिए फिर पूछते हैं जीती क्यों है कोई पता रहा है जीती क्यों हो कोई पता रहा है जीओ आत्म कल्यान के लिए जीओ आत्म कल्यान के लिए पैसा के लिए मत जीओ लडाई के लिए मत जीओ परियार के लिए मत जीओ अपने लिए जीओ जीवन में सहीयम की बहुत ही जरूरत है बीना सहीयम के आप विकास नहीं कर सकते हैं आप ध्यान रखेगा इन चीजों को बीना सहीयम के आप विकास नहीं कर सकते हैं सहीयम बहुत जरूरी है फ्राइंस के प्रदांस से नपती नेपोनियन बोला पार्टा का आप नाम सुने होंगे नेपोनियन बोला पार्टा जिसमाय पढ़ाई कर रहा थे इसकूली पढ़ाई कर रहा थे जब पढ़ाई कर रहा थे और उनके सामने नाचना टंकी करती उनको रिजानी का प्रयास करते लेकिन नेपोनियन बोनापार्ट जब भी ओ लड़की आती तो नेपोनियन बोनापार्ट पढ़ता रहता या लिखता रहता या भोचन बनाता रहता या कप्ड़त होता रहता एक मिनट भी उस लड़की को टाइम नहीं दिया नेपोनियन बोनापार्ट एक मिनट भी उस लड़की को टाइम नहीं देता है जब नेपोनियन बोनापार्ट पढ़ाई के दवरान पढ़ाई कर लिया पढ़ाई करने के बाद में फ्रांश का प्रधान सेनापती बनता है उधर ही चला गया और जिस घर में राता था उधर ही जाता है वह बहन को देखकर के पाचान लेता है फ्रांस के प्रधान सेनपती नेपोनियन बोनापार्ट उसके साथ में और कई लोग गए है नेपोनियन बोनापार्ट उस बहन से पुछता है बहन क्या यहां कोई नेपोनि तीने जीवन हैं बस कुछको की कीड़ा है वो शेके बारे में पूझत भी मत पुछो ने पुनियन पूणापड अंदर मुस्कु रहा है नियुक्त प्रदानसे पती मैं हूं ने पूनियन पूनापड औ जदी तुम्हारे चंगिन में मैं पस जाता तो आज फ्रांस का प्रधान से ना पती नहीं बनता बल्कि मैं एक सधारन सा सीपाही होता सधारन सा सयपाही होता की इस्टुडेंटों से भाईों से निवेदन है अपने पढ ciek को अपने वक्त को बर्बाद हो करते हें अपने जीवन का एक मिनट बरबाद करते हें कितना समने मिल यह कि उसवाद वोक्त को और रुप्य दे करके भी आप वापस नहीं ला सकते हैं उस समय को आप वापस नहीं लासकते हैं यहाऊद ने किसी के सांथ में एक घंटा विवाद किया मतलब आपके जीवन का एक घंटा परबाद हो गया एक घंटे बैट करके निंदा चुगली किये मतलब आपके जीवन का एक घंटा परबाद हो गया इसलिए मताओं सुनियोधन हैं भाईयों सुनियोधन हैं चौपाटी में बैट कर घर के बाहर बैट कर किसी की निंदा चुगडी करके अपने जीवन को परबाद मत करिए आप अपने जीवन के बेस किम्ती जीवन को तबाह होने मत दीजे सुनिदर परिवार बनाईए, सुनिदर घर बनाईए घर में शुर्ग का सिहासन लगाईए आप प्रेम की जिन्दगी जीए, आनद का जिन्दगी जीए, बास्साहत का जिन्दगी जीए, किसी के सामने नाक नाक मत रगड़ते रहिए, भगवान के भरोसे मत बैठे रहिए आप आपके पास वीरता है आपने परिवार बसाया है आपका परिवार है आपके बच्चे है आपके पास ताकत है हरसा है एक बास्साह के जिंदगी जिए भगवान के भरोसे मत बठे रहिए जो भगवान को मानते हूं के लिए मैं छमा चाहता हूं भगवान इस दुनिया में लेक तो पूरा भारत का पूरा विश्व समसान घाट नजर आता भगवान के बारों से बैठे रहते लेकिन असली भगवान ने काम किया वही डक्तरों ने वही नर्सों ने आंकर के इंजेक्शन लगाया टीका लगाया इलाज किया तब आज हम सब जिंदा है नहीं तो लास पड़ कुछ बात करता जाओं वो पुना स्वियम के बाद कर रहा हूं मैं स्रीयम बहुत ही जरूरी है इसी दरह मैंने कहा नेपुनियन बोना पार्ट ने सियम की परिभासा करके प्रधां के सिन प्रधां से नहां पती बन गए इसलिए मैं भाईयों से निवेदन करता हूं माबाप आपके साधी नहीं करेंगे क्या आपके माबाप आपके साधी नहीं करेंगे आपके लिए घर नहीं बनाएंगे अपने जिन्दकी को क्यों तबाह करते हैं आप सब अपने जीवन के मुले समझे आप किसी के साथ में प्यार नहीं करते हैं मोह करते हैं प्यार तो सबसे करना चाहिए प्रेम तो सबसे करना चाहिए आप मोह करके जीवन को तबाह कर देते हैं मुह करके जीवन पर तबाह कर देते हैं कितनी खुशनसीब माबाप होते हैं जो आपको पढ़ाते हैं, लिखाते हैं, योग के बनाते हैं बड़ी तमन्ना होती है मेरे मा, मेरे बच्चे पढ़े, लिखे, अच्छे पोस्ट पर जाए बहुत ही तमन्ना होती है और आप क्या कर डालते हैं, क्या कर डालते हैं, आप अपने माबाप के सामने सर जुखा करके रहते हैं, सर उठा नहीं सकते हैं, और इतना ही नहीं, अपना ही सर नहीं जुखाते हैं, बल्कि पूरे परिवार का सर जुखा देते हैं, पूरे परिवार का सर जुखा देते हैं, सरमंदगा, सरमंदी की जीवन जीते हैं आपके माबाप आपके वजह से इसलिए अपने बच्चों को संसकार इसलिए मैं कहता हूँ बच्चों को आप ससंग मिलागी आईए मैं पुना अपनी बात पर आऊँ सयम सयम जरूरी है उतना ही खाए जितना हमारा पेट पचा सके अधिक खाने की जवरत नहीं है वही चीज़ खाए जिससे हमारा स्वास्थ अच्छा रहे खाने पीने से मैं कल भी कहा था खाने पीने से हमारा जीवन का सुरुवात होता है जब अब तड़क भड़क के चीज़ खाते हैं तो हमारे मनुमस्तिक समय वैसे तड़क भड़क के विचार आएंगे इसलिए सात्वीक भोजन हो मैं पहले ही दिन का चुका था अंड़ा मास मचली सराब गुप का तंबाख हुए सारे चीज़ मत खाये मत पीजिए सराब न पीना बंधु पागल फिरोगे बजार में याद रखना सराब पीकर के अपने ही परिवार वाले आपके माबाप आपके बच्चे आपसे ही प्यार करना छोड़ देंगे सय्यम की जरुरत है सय्यम की बात आई तो मैं कहूँ आप जानवर नहीं है इनसाण है मैं बात सिधी कहता हूँ कड़पी लगेगी तो आप ध्यान दीजेगा लेकिन विचार करिएगा मेरे बातों को गाए को मांस देदो आप गाए को मांस देदो क्यों ना गाए मर जाएगे लेकिन मांस नहीं खाएगी गाए मर जाएगे लेकिन मांस नहीं खाएगी सेर को आप घास दे दो लेकिन सेर मर क्यों न जाए लेकिन सेर घास नहीं खाएगा लेकिन आदेमी एक ऐसा जानवा है जो सबको हजम कर जाता है सबको हजम कर जाता है इंसान है हम इंसान की तरह जिए हम और सदुरु कबीर की वाणी यही संदेश देती है इंसानियत है तो इंसानियत पैदा करिए जानवर की तरह जियर मंदी जीए बातसाहत का जीवन जीए आप बातसाहत का जीवन जीए एक जगे बहुत बड़ा भप्य मंदीर था एक बहुत बड़े भप्य मंदीर में एक बड़े लोग आये बड़े लोग आये और बड़े लोग आये उनके पास में बहुत सारे चीज थे मंदीर में प्रवेश करने से पहले ही लिखा था कि इस मंदिर में कोई भी चीज ले करके मंदिर में प्रवेश करना वरजीत है यह सहीयं की परिभासा बता रहा हूं आपको मंदिर में प्रवेश करने से पहले लिखा था कि मंदिर में कोई भी चीज ले करके प्रवेश करना वरजीत है बड़े लोग थे, उनके पास में बड़े बड़े थैले थे, बड़े बड़े कीमरे थे फोटो केमरा अलग था, विल्डियो केमरा अलग था, बड़ा बड़ा थैला था कहीं से यात्रा करके आ रहा है थे, अब उसको रखे तो रखे कहां इतने सारे समान करीब 20 की टोलिया थी इतने सारे समान रखे तो रखे कहा मंदीर में जाना भी सब को था सभी ने किया का सब के सभी समान अपना अपना सारे समान को लागर के एक जगए कठ़ा कर दिया एक जगए कठ़ा कर दिया अपने जेब टोलते गए जेब से पड़ सभी निकाल करके रखते गए और वहाँ पर एक कुत्ता था उनके साथ एक कुत्ता था दिखने से भी डरावना लगता था भयावा मंदिर में प्रवेश करने से पहले कुत्ते के माली कुत्ता से कहते हैं इसका ध्यान रखना कुछ नहीं होना चाहिए इतना ही कहता है इसका ध्यान रखना है कुछ नहीं होना चाहिए और सभी लोग किम्ती से किम्ती समान मुबाइल केमरा पर सब कुछ छोड़ करके चले गए मंदिर में प्रवेश कर गए और करीब करीब मंदिर से घुम करके आते आते डेड़े घंटा लग गया देड़े घंटा लग गया तो वहां से टस और मस नहीं होता है हिर्ता नहीं हैана किसी के मजाल है कि कोई आदमी वहां का समान चोड़ सके कोई समान नहीं चोड़ता है देखिए जिव जन्तु में इतना डिशी प्लीन है इतना सुयम है आदमी अपने इसारी पर दुनिया को न चाती है अपने इसारे पर लेकिन अपने आप से खुद परतंत्र बना है बिड़ी और सिक्रेट के लिए भीक मंगता है नाकर गड़ता है भगवान नौकरी देदो अरे कर्म करो कर्म से आदमी महान बनता है कर्म से आदमी वीर बनता है कर्मों की पूजा करो क्यों नाकर गड़ते हैं यह सत दुनिया में पढ़े रहते हैं या देड़ घंटा लग ज देखते हैं समान जैसा करता ऐसा पड़ा राता है उत्षा में उत्ता में भी सिट्लिلى है जब सरकस्थ दिखाता है सरकस्याने वाले तो कुंखार Γानवर को अपने इसारे में सांथा जाता है शेर चीह न भालू सबकों आपनी यसारी पर न झाता है और आतनी कुद मियंगा है इक इक wal Rebel ल रहे माझे बच्छा के मैं अधंगा अध्रिक गए एक संत गए अध्री ने कहा माराजी में घंदेखहूं तो तो कहते हैं देखा हो तो एक खेलावना लाया था एक खेलावना लाया था तो खेल देखा बच्चा कहता है माराजी आप गो कहो तो चल पड़ेगा कम कहो तो रुख जाएगा वहीं पर आ जाएगा आपके पास वापीस तो कहते हैं बोलो माराजी बोलते हैं गो उनका आप कहते हैं रुख जाता है कास ऐसे ही इंद्रिया होती तो कितना अच्छा होता है लेकिन ऐसा नहीं है लेकिन इससे अच्छा है कि हम जो चाहे वो सोच सकते हैं जैसा चाहे हम जी सकते हैं उससे अच्छा है लेकिन जो कंजोर होते हैं जो बुझती लोग होते हैं जो कायार लोग होते हैं, वो दूसरों के इसारे पर नस्ते हैं, अपने आप को परतंत्र साबित करते हैं, बासाहत का जीवन नहीं जिनते हैं, सैयम बहुत जरूरी है, सैयम की परिभासा दिखिया आप, सैयम की परिभासा बहुत ही जरूरी है, बीना सैयम की आफिकास नहीं कर सकते हैं महत्मा गांधी सर्यम की परिवासा दिखाते थे महत्मा गांधी जब उनकी पत्नी कस्तुर्बा भाई को उनका ब्लट पे सर बढ़ गया था डाक्टर ने कहा उनको कि तुमको नमक नहीं खाना है नमक नहीं खाना है कस्तुरबा बाई को लगता था क्या सिठा सिठा खाए नमक कैसे नहीं खाऊं वो विचारी करती क्या थी चुपके से नमक खाले दे थी एक दिन महात्मा गांधी उनके खाते हैं भोजन को छीन करके चखा तुम नमक खाती हो तो महत्मा गांधी ने कहा अब तुम नमक खाओ या ना खाओ कोई बात नहीं मैं च्छाय महेना के लिए नमक को पच्च भी नहीं करूँगा कस्तुरवा भाई नाक रगड़ती है आप क्यो नहीं खाओगे मैं तो आप खाओ मैं छोड़ दूँगी छोड़ दी तो महत्मा गांधी कहते हैं आखिर तुम मेरी पत्नी हो और धागनी हो मैं खाओं और तुम नहीं खाओ तो क्या मतलब होता है इसलिए अच्छा मैं छोड़ देता हूँ ये महत्मा गांधी का सेया मैं मातमा गंधी बदाम खाते थे तो बदाम खाते थे तो 6 बदाम भिंगाना था तो उनके साथ में 6 के साथ में 8-10 बदाम भंगाते थे तो मातमा गंधी कहे 6 बदाम भिंगाया थे दूसरे दिन उनके साथी ने फिर 8 बदाम भिंगाया थे तो मातमा गंधी कहे मैं 6 बदाम यह सिएम की परिवासा है आत्मी बंधों बीना सिएम क्या विकास नहीं कर सकते हैं क्था वाचक मंच पर बैठे रहते हैं कठा कर रहता हैं भागवत कर兩 समाच कर रहें अगर किसी संतों से जुड़े अच्छे लोगों को बुलाईए जो आपको अपने आप से मुलकात कराए ये कहना चाहिए जीवन सुधार का केंद्रा है सतसंगी जीवन परिवर्तन केंद्रा कहा जाता है सतसंग को जीवन परिवर्तन केंद्रा आप अपनी इंद्रियों को अपनी इसारी पर न चाहिए एक बुढिया मा की अवस्था लगबग 80 वर्सा की अवस्था थी उन्होंने सुना था कि गंगा मैया में इसनान करने मात्र से मुक्ती मिल जाती है उनके मन में एक तमन ना रही कि मैं भी गंगा इसनान कर लो मैं भी गंगा इसनान कर लो मन में एक तमन ना थी बुढिया मा धीरे धीरे घर से निकलती है धीरे धीरे चलते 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 गंगा में पहुंच जाती है गंगा इसनान करती है गंगा इसनान तो कर ली है चलते चलते आई है ठक गई है 80 वर्सा की अवस्था है अब ऐसे चला नहीं जा रहा है बुडिया मा जैसे ही इसनान करके निकलती है तो पगल में एक उट बैठा हुआ था उट बैठा हुआ था बुडिया मा उस उट पर बैठ जाती है और उट खड़ा हो जाता है उट चलना शुरू कर देता है उट चलना शुरू कर देता है लोग भूसते हैं बुडिया मा कि धत जा रही हो बुडिया मा कहती है बेटा मुझे पता नहीं है मेरे पास में नखेल तो है नहीं उट जिधर ले जाए उधर ही मैं चले जा रही हूं मेरे पास नखेल नहीं है ए ए बुडिया मा की कहानी नहीं है ए हम सब की कहानी है नखेल नहीं है, इंद्रियों में सयम नहीं है, इंद्रियों में लगाम नहीं है, तो इंद्रियां उट की तरह हमको जिधर ले जाएंगे, उधर ही हम भटकते भटकते चले जाएंगे, और जीवन तबाह हो जाएगा, जीवन तबाह हो जाएगा, सयम होना चाहिए, लगाम हो श्रीक्रिश्न जब महाभारत युद्ध चल रहा था तो भगवान क्रिश्न अपने घोड़े को अपने घोड़ों के लिए चारा की वैस्था खुद करता था इतने में द्रोपती कहती है भाईया हमारे यहां इतने नौकर चाकर है इतने लोग है आप भला यह सब काम कौन करते हैं तो भगवान क्रिश्न कहते हैं घोड़े पर सवार मैं हूँ और उसका व्यस्था कोई दुसरा करे क्या मैं नहीं कर सकता हूँ मैं कर सकता हूँ मेरा घोड़ा है मेरे इसारों पर नाचता है भगवान क्रिश्न कहते हैं मेरे इसारों पर नासता है अपने घोड़े को, कभी भी भगवान कृष्ण ने घोड़े पर चाबुक नहीं लगाया है, पूर युद्ध के दवरान कभी भगवान कृष्ण ने चाबुक नहीं लगाया घोड़े पर याद रखिएगा, आप कितना ही चाबुक मारते रहे, अगर सयम ने रहे, तो जीव जाता है भोड़ा पहला देता था अर्जुल कोता था इतना में घोड़े कोसारा करता है उनका घोड़ा बैठा जाता है और बन्दु बान उपर से हो करके निकल जाता है किसकी इसारी पर नस्ता था किसकी इसारी पर ये सैयम की पईवासा है आत्मियों बन्दु जीवन में बिना सैयम की कुछ भी नहीं हो सकता है बिना सैयम की कुछ नहीं हो सकता है आदमी के पास इतनी महा सकती है इतनी सक्ति है कि बताऊं कि हमें जो जन्म के दुस्मन होते हैं उनको भी मित्र बना देते हैं जगा मदारी खेल देखा रहे थे मैं आपको जो बता रहा हूँ घटनाएं हैं मैं कहानी और किस्ता में अपना समय नहीं देना चाहता हूँ एक खटनाएं हैं आप इसको विचार करिएगा एक मदारी खेम दिखा रहा था खेम दिखाते दिखाते मदारी ने सर्प और नेवला को निकाला और सर्प और नेवला अपने छोली से निकालता है और एक दूसरे में दोनों कटी बद्ध हो जाते हैं खुना खुन हो जाते हैं एक वक्ती कहते हैं बस करो भीया दोनों खुना खुन हो गया है मर जाएंगे इतना में मरदारी कहते हैं बस करो बेटा सर्प और नेवना चूप चाप वहीं पर बैठ जाते हैं उनके जोली में बगन में आ जाते हैं जो जन्म के दुस्मन है आप सब को पता है जो जन्म के दुसमन है उसको भी मदारी ने अपने इसायर पर दिखा करके मित्र बना दिया, दुसरा फिर निकालता है, इधर से चुहा और बिल्ली को निकालता है, वो भी दुसरा एक दुसरे में कटी बद्ध हो जाते हैं, फुना फुन हो जाते हैं, उसको भी मदारी कहते हैं, बस करो बेट आप यहीं समाप्त करते हैं, चुहा और बिल्ली अपने अंदर हो जाता है आत्मी बंधों सहियं जरुए है कब तक लड़ेंगे परिवार वालों से आप प्रेम की जिंदगी जीए आनन की जिंदगी जीए आनन की जिंदगी जब तक आपके जीवन में सहियं नहीं होगा आप विकास के करम में आगे नहीं बढ़ सकते हैं आप विकास नहीं कर सकते हैं इसलिए सहीयम बहुत ज़र रही है और सबसे ज़्यादा महत्त पुर्ण भी साइए है कि आप सहीयम की शुरुवात कहाँ शिकरें तो सहीयम की शुरुवात सबसे ज़्यादा इस मूँ से करिएगा इस मूँ से याद रखिए हमारे आँख दो है आँख दो है लेकिन कान सिर्फ एक है आँख से हम सिर्फ देखते हैं नाख दो है सिर्फ नाख से हम सुंगते हैं कान दो है सिर्फ कान से सिर्फ हम सुनते हैं लेकिन जीब एक है और इस जीब से एक मुलायम सा जीब है जिसमें हड्डिया भी नहीं है जिसमें हड्डिया भी नहीं है मुलायम सा जीब है इसका तीन तीन काम है सावधानी से उपयोग करना नहीं तो ये जीब कहीं के कहीं ले जा करके तबाह कर देगी, जीवन को और वरबात कर देगा, जीब मुलायम है, हट्टिया नहीं है, काम तीन है, कौन से काम है, उस जीब से रस्पान करते हैं, उस जीब से भोजन करते हैं, उस जीब से बोलते भी हैं, बोलते भी हैं, जीव से सिरुवात करना अपने जीवन में सहीयम है, जिस घर में परिवार में लड़ाई चलती हो जीव पर सहीयम कर रहे ना आपके घर में लड़ाई बंद हो जाएगी, आपके घर में लड़ाई बंद हो जाएगी, आप हमारे देश में पूरे भारत देश में दो महा काप् हूँ तो जीप पर असयम होने के वज़ा से इंद्रियों में असयम होने के वज़ा से माभारत इत्व होता है जब यदिश्टीर राजशिग करने वाले थे उन्होंने राजशिव जेकी तयारिये के राजशिव करते हैं तो उनका माल ऐसा था जहां जल थल दिखता था जहां सिसा नहीं है जहां वहां सिसा दिखाई देगा था जहां दिवाल है वहां सीधा रास्ता दिखाई देगा था कलकारी ऐसे उन्होंने कहानी में दिया गया है ऐसा बनाया गया था जहां जो चीज नहीं है वो चीज दिया गया था उस वड़ा अलाजिश्वी में द्रुएधन भी आये थे द्रुएधन जैसे ही आते हैं सिधा चलते चले जाते हैं जैसे ही प्रवेज करते हैं इदिश्टियर के दासी कहते हैं महराज आके समहल करके चलना आगे कीचण है सौधानी से चलना द्रुएधन अंकार के मारे हमेश कुम कहते हो कीचड़ हैं और दौryवधन आगे बढ़ता है जैसे ही आगे बढ़ता है और पानी में 강नी गिर जाता है कीचड़ से कीचड़ से लत्पत करदा है द्रोपति उपर फ़्ष्ट मंझिल पड़ति वहां से देखती है और हस्ते हस्ते बोलती है अंधे के अंधे पुत्र पूरे महा भारत का कारण है इतना ही बोलती है द्रोप्रती अंधे के अंधे पुत्र पूरा महा भारत विद्ध का कारण है आप याद रखेगा कभी लंगडे को लंगडे मत कहना अंधे को अंधे मत कहना यदि अंधे को अंधे हम कहते हैं लंगडे को लंगडे हम कहते हैं तो हमसे अंधे और हमसे लंगडे कोई नहीं हो सकता है। हमको जब दिखाई दे रहा है कि वंधा है तो उनको अंधा कहने की क्या जवरत है। किसी की कंजोरियों को कोशनी की जवरत नहीं है। किसी कमजोरियों को आप कोसना नहीं तो बदावलत आपको वyu चीज दुसरा परनाम गलत आजाएगा कोसना मत किसी कमजोरियों को द्रोपती बोलती है अंधे के अंधे पुत्र द्रोधन इतना में जल्ला जाता है इतना में चिर्चडा जाता है जल्ला जाता है और उसी समय वो ठान लेता है उसी समय ठान लेता है चाहे जिस किसी प्रकार से मुझे अब पांडव कुल का विनास करना है पूरे पांडव कुल कर दिया बिना लडाई के एक सुई के नोख के बराबर भी मैं जमीन नहीं dev सकता हूँ उन्होंने यही कह दिया और महा भारत रिद्ध होता है पूरे महा भारत आपके घर में भी यही युफर चलता है आप सब के घर में चलता है इसलिए comment आप कुछ विकास की चर्चे करना है घर की चर्चे करना है आप में गात ग्यान एक साथ बैट करके 24 घंटा में एक साथ बैट के बाते नहीं कर सकते तो क्या करेंगे जीवन में हम आपका घर सुर्ग बन जाएगा शुरुवात करेंगे तो सुर्ग की शिडिया है मैं बता रह लना मेरे लिए उसके बाद मैं पीー हो दो मेरी मरजी हो ज मिरे लिए सब सराब चोड़े ना कोई गाण्जा पिते हों ढुखका खाते हो जबाक हो चांबाखू खाते हों बिड़ी सिक्रेट सबसे निवेदन है कि सब सारे नसा मेरे लिए छोड़ की चले जाना यहां से जाने के बाद में लगना चाहिए कि वास्तों में इस व्यक्ति के अंदर परिवर्तन हो करके आया है यह व्यक्ति सतसंग सुन करके आया है यहां से जाने के बाद में आप अपने बहु से बेटे से मां से, बाप से, साथ से, ससुख से प्रेम से बात करना, बस प्रेम से बात करना, उनको लगना चाहिए सतसंग में गये थे कुछ बदल करके आएं हैं, आप बदले जीवन को आप, आपके जीवन उचर उचर जाएगा, आप पहुत खुसी महसूस करेंगे आنद महसूस करेंगे लगेगा कि वास्तों मैं यह अच्छी जिंदगी का सुरुवात कर चुका हूं आज आपको औसा मिला है दूसरा मैं उधाराण दूसरा उधाराण है हमारी महा काब्यम में रमायन रमायन पूरा सिखने का आदर सका हमारे सामने हैं लेकिन एक तरफ रमायन भी बनने का कारण वानी में असयम एक जगा घट नघटी है जो की सीता हरन का कारण है मैं चमा चाहता हूँ लेकिन मैं सकते बातें बोल रहा है आपको पता है जब जंगल में वनवास जंगल में स्री राम, लचमन और माते सीता जब जंगल में थी तो जंगल में थी तो वहां घणा घोर जंगल था उस जंगल में वो लोग रहते थे रामन की मन जब स्री राम और लचमन के बारे में सुर्प्रणखना सुनती है कि वहां एक सुन्दर यूवक आया है उनके बारे में सुनने के बाद में उनका मन चल पड़ता है और वहां आ जाती है वो और आ जाती है और लचमन को कहती है कि तुम मेरे साथ में साथी कर लो में तुम्हारे साथ में रा जाओंगी उनको देख करके बोलती है नहीं मानने पर में लचमन ना काड़ देता है ना काड़ने के बाद में सुरी राम ना काटने के बाद में फिर होता क्या है ए बाते सारे बाते जा करके अपने भाईया को रावण को बताते हैं कि वहाँ एक सुन्दर रूप वती लड़की आई है उनके साथ में दो फुरूस है उनके बारे में सुनने के बाद में रावण अपने आपको नहीं रोख पाता है क्या होता है कैसे होता है इन्होंने सब्तों में सयम नहीं रखा उसका पड़नाम क्या होता है जब रावन मारीच को भेजता है उनको कहता है तुमको शुर्ण अम्ब्रीग बन करके जाना है और जैसे तुमको बान लगे पूरे घटना बता देता है तुम श्री राम के लचमन तुम्हारी भावी को यह हीरन पसंद है लचमन इतने में कहते है बैया घन घोर जंगल है या जिंदा या मुड़ा चाहिए और स्री राम उसके पीछे चले जाता है उसके पीछे चला जाता है जैसे ही स्री राम मारिच को बान मारता है और स्री राम के आवाज में लचमन लचमन भुकारता है मारिच लचमन लचमन भुकारता है इतना में माता सीता घवरा जाती है और माता सीता घवरा जाती है और तरो बहुत कहती है चले जाओ चले जाओ नहीं जाती है तब कटुब वचन माता सिता बोलना शुरू करती है माता सिता क्या बोलती है ये चीज खास चीज मैं बताना चाह रहा हूँ माता सीता बोलती है तुम और भरत पहले से अविद्धा में मिटिंग कर चुके थे कि स्री राम को मार देंगे और लचमन को अपना लेंगे मैं तुम्हारे चंगुन में कभी नहीं फसने वाली हूँ ऐसे कटू कटू वचन बोलती है जब माता सीता वो तो मर्यादा पुर्सोत्तम स्री राम की भारिया है राजा दसरत की पुत्रवद्धू है उनको भले ऐसे कटू कटू वचन बोलने की क्या जरूरत था ऐसे ऐसे कटू वचन बोलती है और लचमन जी लचमन रेखा खीच करके चले जाते हैं रावन भेज बदल करके बिखारी के भेज बदल करके आते हैं और उनको हर करके ले जाते हैं हर करके ले जाते हैं आप भी जीवन में सयम नहीं रखेंगे बोलने पर सयम नहीं रखेंगे तो आपके परिवार से आप तूट जाएंगे आपके परिवार से आप बिखर जाएंगे आपके ही मापाप आपको पसंद नहीं करेंगे आपके ही बेटे आपको पसंद नहीं कर में फोड़ी देर और क 나올 हुएं फिर अन्य संत्रजन विराजमान है आप लोग मेरी बात ध्यान से चुट रहे हैं जीवन में इतना ही कहना चाहता हुं जीवन Boston Yankeez पाइए मैं अब थोड़ी सी चर्चा थोड़ी सी चर्चा वायवार की करूगँ आपका घर सुर्ग कैसे बनेगा थोड़ी सी चर्चा दस 50 मेंट फिर अपनी बाण समापते करूँ गर कैसे शुर्ग Maiba जिस घर में जिस घर में मैं पहले ही कहा इटिंग और मिटीज जिस घर में एक साथ होता है वहाँ घर स्वर्ग बन जाता है जिस घर में भाई और भाई एक साथ गले मिलते हों मानो वहाँ घर में रोज होली का तेवार है और जिस घर में रात्री के समय एक साथ मानो माबाप भाई पुत्र बच्चे सब एक साथ मिल करके आपस में चड़ना इस पर सकरते हों बड़े का चड़ना इस पर सकरते हों मैं रोज मनाने का रहा हूँ रोज मनाई आप रोज मनाई आप आपको एक सुत्र देते जा रहा हूँ मैं यहां से इस छेत्र में पहले बार आया हूँ एक सुत्र देते जा रहा हूँ यदि आप घर को सुर्गा बनाना चाहते हैं तो सबसे प्रथम आप जैसे हे बिस्तर से उड़ते हैं आप कभी सर्म मत करिएगा आप सत्संग में आये हैं कहेंगे आज पहला दिन कैसा तो आप लोग कहेंगे कि सत्संग से आये हैं तब से बदल गए हैं आप पहला दिन शुरुवात कर दिजिएगा आज साम से या कल सुबह से ही कल सुबह से ही जैसे ही बिस्तर से उड़ते हैं आप बिस्तर से उठने के बाद में आप अपने बड़े बुजुर्गों का चर्णा इस पर सकरिए माता पिता का चर्णा इस पर सकरिए बड़े भाईयों को चर्ण से तो आप चर्ण इस पर सकरते रहेंगे, तो आपको आसिरवाद मिलेगा, इसके बड़ुलत आसिरवाद मिलेगा। बहुंसे लोग है जो मंदिल में जाकर चर्ण इसपर सकरना नहीं भूलते हैं दीप जलाना नहीं भूलते हैं लेकिन जिन्हों ने हम अंतवस्तल में दीप जलाया है जिन्हों ने प्राण दिया है हमको किसने प्राण दिया माता पिता ने उनका चण इस पर सकरने से आप जूख जाते हैं आप मत जूखे आप मंदिर में एक बार दीप नहीं जलाते हैं चल सकता है मंदिर में एक बार भोग नहीं लगाते हैं चल सकता है लेकिन माबाप को भोग लगाना मत भूलिए माबाप का चर्ण इस पर सकरना मत भूलिए आपके माबाप गाली भी देते हो कटू भी कहते हो कब तक कटू कहेंगे वो कब तक कटू कहेंगे वो कब तक गाली देंगे आप चर्ण इस पर सकरते रहे आप करते रहिए करते रहिए आपको आसिरवाद ही मिलेगा प्रतम शुक्त रहे और इसके बदावलत क्या होगा इसके बदावलत आपके बच्चे सिखेंगे आपके बच्चे सिखेंगे आपका चड़ने इस पर सकरेंगे कहीं कहीं आम लोग जाते हैं तो कहते हैं बिटा साह लोगों को चड़ने इस पर से करो, बच्चे खड़े कहां चड़ने इस पर से करते हैं, नहीं करते हैं चड़ने इस पर से करते हैं, बच्चे को कहना नहीं पड़ता है, बच्चे तुरन चड़ने इस पर से करते हैं, आप से सीखते हैं, आप मैंने पहले ही दिन कहा था, आप अपने घर को मंदीर बनाईए आप आपका घर कब्रिस्तान नहीं है आपका घर नर्क का द्वार नहीं है शुर्ग का फाटक फोली आप चड़ने इस पर से करेंगे आपके घर में महौल प्रेम का महौल होना चाहिए कभी सास और बहु मत लड़िये आप पती और पत्नी मत पति काता था तुम इस घर से चले जाओ पत्नी कहती तंव Вас घर से चले जाओ एक चार साल teddy का बच्चा और यता उनका उंका बच्चा देखता था नहीं पनाद पत्नी माह और पापा आपस में लड़्या ले ए एक दिन इस सिदिय ऐसे आती है कि बहुत ज़्यादा लड़ाई शुरू हो जाता है दोनों अपने अपने कमरे में चले जाते है छोटे से बच्चे चार साल का बच्चा और छै साल का बच्चा पहले अपने मम्मी के पास जाता है और मम्मी के पास जा करके फुशता है क्या सच में मां तुम इस घर को छोड़ करके चली जाओगी बच्चा क्या सीखा चार साल और छे साल का बच्चा फुशता है क्या सच में मां तुम इस घर को छोड़ करके चली जाओगी इतने में बच्चे फिर कहते हैं यदि मा तुम इस घर को छोड़ करके चले जाओगी तो हमको सुबा कौन उठाएंगे हमको सुबा कौन इसनान कराएंगे हमको इसकुल जाने के लिए तयार कौन करेंगे हमारा टिपिन कौन तयार करेंगे इतने में उनकी मा के आँख फूल जाती है बेटा मैं तुमको छोड़ करके कहीं नहीं जाओंगी मैं यहीं रहूंगी कहीं नहीं जाओंगी और रो पड़ती है, इनकी आँख खोल जाती है, आप लड़ते हैं बच्चे का जीवन प्रभावित होता है, आप लड़ते हैं अपने आपके बच्चे का जीवन प्रभावित हो जाता है, आपकी जिम्मेत आरी है, मैंने कल इस दिन भी एक दिन और कहा था, यदि आप मा बन तो माँ बनने की अहम्यत पैदा करिए आप। लेकिन माँ बनने की योग जता पैदा कर पाना ये सरल नहीं है। आप सास बन गए हैं बहु बन गए हैं घर के बुजुर्ग हैं घर के बहु हैं वो अहन्यत पैदा करिए बुजुर्ग हैं तो बुजुर्ग की तरह रहिए आप घर के बुजुर्ग हैं सास है तो बहु को प्यार देजिए और प्रेम देजिए कि आपकी बेटी आपकी बेट है जिस दिन आप की नजर आजाएगा उस दिन सच में आप मां बन जाती है ंदि आपकी बहू में आपको बेटी नजर नहीं आ रहा है तो तो आप मा नहीं बन पाईए इसलिए बच्चे उसके बाद में पीता के पास में जाता है और पीता को यही प्रस्ण करता है किया पापा सच में आप इस घर को छोड़ करके चले जाएंगे ज़िए आप इस घर को छोड़ करके चले जाएंगे तो हमको इसकुल कौन ले इतना मुनका आँख खूलता है कहते हैं कहीं नहीं जाएंगे आप अपनी परिवार को सुन्दर बना जाएंगे मत लड़िये आपस में पती और पतनी आप आपस में पतनी और पतनी लड़ते हैं तो बहुतों को दुख मिलता है पती और पतनी लड़ते हैं जिस घर से बेटी आई रहती है, जिस घर से बहु आई है, वहां तक संकेत जाता है, उसके माँ बाप दुख में पढ़ जाती है, मैं कैसे घर अपने बेटी को भेज दी हूँ, इतना दुख में अपने आपस में पती और पती लड़ रहे हैं, कितना दुखी होते हैं, सास और बहु लड़ते हैं जीवन तपाव हो जाता है बच्चों का मैंने पहले ही कहा जैसे ही आपके घर में बच्चा पैदा होता है आपका जीवन खतम हो जाता है, आपका जीवन का सिर्फ पकेंद्र बन जाता है, आप अपने बच्चों के लिए जीते हैं, आप अपने बच्चों की से उच्च संसकार देजे, घर में बिठाइए बच्चों को, चोपीज घंटा आप उनको पैसा कमाना सिखाते हैं, पढ़ाई लिखाई सि बड़ों को कैसे सम्मान देना है अतिती को कैसे सम्मान देना है संद गुरु जनों को कैसे आदर देना है यह चीज शिखाई और जीवन का उद्देश से याद रखना बेटा को अपने समझाईएगा जीवन का उद्देश से बेटा पैसा कमाना नहीं है जीवन का उद्देश से बेटा यही है कि आपस में प्रेम की जिंदगी जी लेना ये जीवन का उतेस है सास और बहु ऐसे ही एक जगा लड़ रहे थे सास और बहु लड़ रहे थे एक दिन दो दिन तीन दिन चार दिन में लड़ाई होती ही थी लड़ाई हो जी थी एकिन ऐसे लड़ाई हुई की सास और बहुंगे लड़ाई होने के बाद में सासु मा रोते रोते कमरे में चली जाती है और कमरे में रो रही है इतने में उनका छोटा सा पोता चार साल का पोता जाता है उनकी कमरे में चार साल का पोता जाता है और चार साल का पोता कमरी में जाता है और अपने दादी मा का पल्लू उठाता है और पल्लू उठा करके अपने दादी मा का आंसु पोचता है और दादी मा को कहता है दादी तुम रो मत देखे महत तुपना बात है दादी तुम रो मत जब मैं भी ब क्योंकि वो अपनी सासु मां से बहुत लड़ती थी क्या मिला आपको जीवन तबा हो जाएगा मत लड़ो आप अपने परिवार से प्रेम करो आप प्रेम करो सासु मां से प्रेम करो आप सासु मां से प्रेम करोगे तो आप भी सासु मां बनेंगे वही प्रेम मिलेगा प्रेम की बात आई तो मेरे पास में एक और घटना है मैं बता हूँ एक बुर्या मा 80 साल की अवस्था 80 साल की अवस्था चमडी इतना मुलायम सहो गया था यदि जोर से पकण दिया जाए जोर से हात पकडा जाए तो चमणी छिल सकता था इतना मुलायम हो चुबा था चमणी इतना जरजरता की अवस्था आगई थी 80 साल की अवस्था इतनी जरजरता की अवस्था आगई थी उनको एक बेटी एक बहु बड़े प्यार से नहला रही थी बड़े प्यार से नहला रही थी, मताओं के लिए खास बाते कह रहा हूं मैं, बड़े प्यार से नहला रही थी, इतना में एक संत उज़र से उधर से गुज़रता है, गुज़रते गुज़रते पुषता है, बेटी, क्या तुम्हारी मा है ये, क्या तुम्हारी प्रथम पु है इतना प्यार से इस नान करा रही हो तो इतने में वो कहते हैं नहीं संद भगवान मा नहीं है मा से बढ़ करके है इस दुनिया में मा से बढ़ करके और कुछ नहीं हो सकता है वो कहते हैं मा से बढ़ करके बेटी और क्या हो सकता है मा से बढ़ करके पवित्र रिस्ता तो इस दुनिया में कुछ नहीं है इतने में बेटी बोलती है महराजी जिसके बदवलत मैं इस घर में टिका हूँ जिसके बदवलत मेरा शुहाग है जिसके बदवलत मेरे मस्तक में बिंदिया लगी हुई है जिसके बदवलत मैं शिंदुर भरा हुआ हूँ जिसके कोख में मेरा पत वहाग पला है क्या इतना प्यार आप अपने बहुत से करते हैं आप इतना प्यार अपने बहुत से करेंगे तो आप घर स्वर्ग बन जाएगा मैं अपने साथ घटा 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 बता घटा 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 घटी ओ बता रहूं आज से करीब एक साल पहले मैं इलहाबास से जो मेरे time pass का साधान था वो गुजर गया मेरे पास time pass का साधान नहीं है इसलिए मैं केक बनाने आता हूँ, मैं का टाइम पास का साधन क्या था, वो कहते हैं मेरा टाइम पास का साधन था, मेरी मा थी, मेरी मा थी, मेरी मा मतलब मेरी सासो मा थी, मैंने जिसके साथ में करीब करीब 20 साल गुजारा, वो कहते हैं जिसके साथ में मैंने 20 साल गुजार द और 20 साल बुजाने के बाद उनका नाम सांती माता थी उनका नाम जैसे ही उनका जीवन था महराजी मेरा 20 साल मानो 20 दिन की तरह निकल गया मेरा 20 साल 20 दिन की तरह निकल गया लेकिन अब मेरा 20 दिन मुझे 20 साल से भी अधिक लग रहा है मेरा एक पल पल मेरा जीवन जीना मुस्किल हो चुका है मेरी माँ थी वो मुझे आज तक कटू वचन नहीं बोली कड़ा वचन नहीं बोली इनके साथ मैंने बुजा रहा है मैंने माँ से बड़गर के माँ पाया था आप अपने परिवार को सुन्दर बनाई मत कोसिए अपने माँ बाप को कोसिए मत अपने माँ बाप का फॉलन पालन पोसन करिए अपने माँ बाप को प्यार से रखिए जिनों ने आपको अपने कोख में रखा अपने इस्तनपान कराया साहब जी ने कहा अपने कष्ट सह करके आपको पढ़ाई लिखाई कराये आपको योग्य बनाये आप मत कोसिये आप भगवान की पुझा मत करिये चम्य हो सकता है लेकिन माब आपके पुझा करना मत भूलिये आप माब आपको सम्मान देना मत भूलिये आप यदि आप यह चीछ करना भूल जा हैं तो आपको वही चीज लौट करके बिलता है एक बच्चा एक बच्चा जिसका दादा जी था उनके दादा जा जो कि उनके पीटा जी उनको िख्षोपड़ी में रखा हुआ था उनके लिए भोजन ले जाता उनकी अभी मिट्टी का बर्तन को इकठा करके दो धो अगर्व करके रखता था थैच्छा स्कूर जा कि मेरी मेरे बच्चा अपने दादा का चूठारा करके रखता है पच्छे को पुष्ता है बेटा तुम ऐसा क्यों करते हो वो कहते हैं मा आज आपके पास में करोडों का मकान है करोड रुप्या है आपके पास पैसा है द्रभ्य है आप रोज मिट्टी के बरतन फेकते चले जा रहे हैं क्या पता एक दिन ऐसी इस्तिती आई एक दिन ऐसी इस्थिती आई कि मैं जब मैं भी मेरी आपकी अवस्ता होगी आप बुढ़ापे हो जाएंगे आप बुट्टे हो जाएंगे बुट्टियां हो जाएंगी तो मेरे बास में उतना पैसा नहीं रहा तो इमिट्टी के बरतन में आपको भोजन दिया करोगा उनके पूल जाती है माबाप को हम किस तरह से बेकदर कर रहे हैं माबाप को किस तरह बेकदर कर रहे हैं वो अपने जोपड़ी से महल में ला करके शौगत करता है आप मत करते हैं माबाप से कुस्षिय मत आप एक बच्चा मंदीर देखा माबाप से खुस्ता था पापा ये मंदी किसलिए कहें गरीबों के लिए होता है अनाथों के लिए होता है जिनको कुछ नहीं मिलता है वहां जाकत कि भोजन कर लिया करते हैं तो पापा को पुछते हैं पापा क्या मंदीर आपका है नहीं बच्चा नहीं बेटा है मंदीर मेरा नहीं है मंदीर दुसरे का है एक दिन मा माबाप को और बच्चे को मंदीर एक जिगह पार्टी में जाना था एक जिगह फंसंथा पार्टी में जाना था रात्री का 11 वरा बज़े आना था उनको तो अपने मापने बच्चे के साथ में अपने पत्नी के साथ में पार्टी में जाने की तैयारिया कर लिए हैं तैयारिय में कहते हैं पापा जब मैं बड़ा हो जाऊंगा तो मैं भी एक मंदिर बनाऊंगा जब आप लोग बुट्टे हो जाएंगे तो आप दोनों को बंदिर में भेज दिया करूँगा आप दूसरे के मंदिर में भेजते हैं मैं खुद का मंदिर बनाऊंगा उस मंदिर में भेज करना क्योंकि हम लोग व्यस्तर रहेंगे इस तरह देखे बच्चे को क्या प्रभाव बढ़ता है जिंदगी को तबाह मत करिए आप अपने जिंदगी को तबाह मत करिए पहुत सुंदर जीवने मिला है प्रेम से जीए भगवान के भरों से मत बैठे रहिए सहीयन की परिभास जीवन के 90 प्रतिसत सक्ती 90 प्रतिसत समय को आप धन कमाने में लगा देते हैं कभी अपने परिवार के लिए टैम लगाईए कभी अपने आत्म कल्यान के लिए कभी अपने उथार के लिए अपना समय लगाईए कभी अकेले में बैठ करके आत्म चिंतन करिए क्या मेरा सही जगह लगा अपना सही जगह अपना समय लगा ये आप एक कहानी करूं एक घटना उसके बाद में अपने बाद समाप्त करूं एक जगह बच्चा अपने पापा से मिल नहीं पाता था पापा से मिल नहीं पाता था देखता था पापा हमेशा व्यस्त है व्यस्त है एक दिन हुआ क्या उनके पास में इकठ्था करते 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 50 रुपी इकठ्था हो गया था उनको पता था मेरे पास कुछ पैसा है उनके पास में मिट्टी का बर्दान था उसमें पासा डालता जाता था इकठ्था कर रहा था एक दिन अपने पापा से कहता है पापा मुझे 50 रुपी दोगे किया अपने पापा से पुछता है तुम कहते हैं तुम पैसे को क्या करोगे डांट देता है फिर वह बच्चा दौण करके फिर जाता है पापा प्लीज मुझे पचास रुपिय दे दो पहले से उनको पता था कि पापा एक घंटा में सो रुपिय कमाता है और उन्होंन जो कुछ चाहिए मैं देता है तुम पैसा को क्या करोंगे और बिवह दे देता है देने के बाद में उनके बच्चे को खोषी होती है और बच्चे कमरे में जाता है कमरे में जाता है और उनको 어 ehkä मशपा प्छार रहता है मिट्टी जाने के पाप अपोई बहुत वेस्तर रहते हैं हाँ बेटा मैं बहुत वेस्तर रहता हूं आपके पास time नहीं है पापा I am मेरे पास time नहीं है बच्चे मुझे disturb मत करों पापा अब एक घंटे में कितना कमा लेते हैं पापा कहते तुमको इससे क्या करना है मैं कितना कमाऊं तुम्हारी वेस्था तो मैं कर रहा हूं तुमको क्या करना है इसन चीजों से पापा बताओ ना प्लीज कितना पूरा पैसा लेकर के आता है और पापा को सौ रुपिया देता है पापा आज आप लोग हम आज आप हमारे साथ दो पर कर लंच एक साथ करेंगे मैं आपका एक घंटा खरीदना चाहता हूं हूं मैं आपका एक घंटा खरीदना चाहता हूं और अपने पापा को पैसा देता है पापा सरमसे नीचे कर देता है अपने बच्चे के लिए जिन्हों ने अपने बच्चे को जनम दिया हैं उनके लिए एक घंटा का टाइम नहीं है पैसा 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 बनाने की फैक्री बना लिया जीवन को आपका जीवन इतना बेस्क इनकी है सुन्दर जीवन करिये आप लोग सुन्दर जीवन करिये बहुत अच्छा जीवन है मैंने एक चुत्र पहले बताया कि आप सभी लोग महसूस करूंगा कि अच्छा जीवन जी रहा हैं, यहां से जाने के बाद लोग, यहां से जाने के बाद सभी के सभी आस्तान से अकल सुबह से चड़ने पर सकरना शुरू करती है, उसके बद्यावलाद आपके बच्चों और चीज सिखेंगे, और दुस्री चीजे, कि ऐसे ही विचारों को चुड़ने के लिए आप लोग संत महात्मा को बुलाइए, कथा कहानी किस्ता में अपना टाइम बरबाद मत करिए, आप जीवन किसी के जिस से मिले वो चीजे, वो बाते आप लोग करें, कथा कहानी में अपना वक्त बरबाद मत करें, जो जीवन का उध्धार नहीं किया है, और दुश् संतों को बुलाइए, जिनको बुला सकते हैं, बुलाइए, आप लोग प्रोग्राम करिए, और बच्चे को संसकार देजिए, और उन लोगों से बचिएगा, जो लोग आप किसी को बुलाते हैं, और पैसा का डिमांड करते हैं, कि इतना पैसा लगेगा, उन लोगों से साधार रहीगों, धार्मी की लगती नहीं हो सकते हैं, मैंने काफी देर तक आप लोगों के बीच में, बहुत सारी बात कही, और बाते तो ऐसे हैं कि खतम नहीं होती है, चलती चली जाती है, कबीर का विचार ऐसा है, जैसे साखे पर साखे निकलते चले जाते हैं, निकलते चले जाते हैं, ऐसे ही विचार का सोत आता चला जाता है, ऐसे ही आप चिंतन करेंगे तो इसारी विचार आपके अंदर आएगा आपका जिवन इसी लिए है आप चिंदन करिया आत्म चिंदन एक महान व्यक्ति बनना है आप सब को एक योत्धा बनना है अपने साथ लड़ाई करना है अपने बुराईयों के साथ लड़ाई करना है और सयम की परिभासा के साथ घर को स्वर्ग बनाईए घर को प्रीम मैं ब पूरिये सद्गुरु देव की जैए। बहुत बड़िया समझाया है। और साथ मुझे तो ऐसे हैं लगते हैं कि बड़ी संतन्यों लगते हैं कि मैं जो कुछ कहूं तो इस पबलक तक पहुंचे। अज्मारे लगते हैं कि जा करते हैं कि बड़ादे देव कि जा हैं कि बड़ी क करते हैं पूरिया यद्ग्णी हैं कि अद्वकर छो समझाया हैं